हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत फिल्म के छप्पन दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। आपको बता दें, Salman Khan बॉलीवुड के सबसे बड़े सुपरस्टार बन चुके हैं, क्योंकि वह बॉलीवुड के एकलौते ऐसे सुपरस्टार हैं जिनकी पंद्रह फिल्में लगातार हिट रही और उनका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन भी सौ करोड़ से ज्यादा रहा। वहीं भारत फिल्म ने वर्ल्ड वाइड तीन सौ पचास करोड़ से ज्यादा का कलेक्शन कर लिया है और भारत फिल्म ने अपने पहले दिन भी बयालीस करोड़ से ज्यादा की ओपनिंग कर इस साल की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म बनी थी और इस साल की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म भारत का रिकॉर्ड अभी तक कोई भी फिल्म नहीं तोड़ पाई है। वहीं अगर भारत फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात करें तो भारत फिल्म ने अपने दो हफ्तों में दो सौ करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया था और फिल्म ने अपने तीसरे हफ्ते भी नौ करोड़ चालीस लाख रुपए का कलेक्शन किया। वहीं फिल्म ने अपने चौथे हफ्ते भी पांच करोड़ रुपए कमाए और भारत फिल्म का पांचवें हफ्ते का कलेक्शन एक करोड़ चालीस लाख रुपए रहा। वहीं अगर फिल्म के छठे हफ्ते के कलेक्शन की बात करें तो फिल्म का छठे हफ्ते का कलेक्शन उनसाठ लाख रुपए रहा। वहीं फिल्म ने अपने सातवें हफ्ते भी तेरह लाख रुपए की कमाई की। अगर भारत फिल्म के पचासवें दिन के कलेक्शन की बात करें तो भारत फिल्म ने अपने पचासवें दिन एक लाख रुपए कमाए। वहीं भारत फिल्म ने अपने इक्यावनवें दिन भी एक पॉइंट जीरो आठ लाख रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया। इसी के साथ भारत फिल्म ने अपने बावनवें दिन भी एक पॉइंट एक सात लाख रुपए कमाए और भारत फिल्म ने अपने तिरपनवें दिन भी एक पॉइंट तीन जीरो लाख रुपए का कलेक्शन किया। अगर भारत फिल्म के चौपनवें दिन के कलेक्शन की बात करें तो भारत फिल्म ने अपने चौपनवें दिन संडे को काफी जबरदस्त उछाल पाकर दो लाख रुपए की कमाई की। वहीं फिल्म का पचपनवें दिन मंडे का कलेक्शन एक लाख रुपए रहा। दोस्तों, भारत फिल्म का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन दो सौ तेईस करोड़ रुपए हो गया है। वहीं भारत फिल्म ब्लॉकबस्टर भी हो गई। दो, दोस्तों, इस साल रिलीज हुई आपकी फेवरेट फिल्म कौन सी है, हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं और लेटेस्ट बॉलीवुड मूवीज के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन प्रेस कर दे, जिससे हमारी नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी सबसे पहले।